नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. इस वीडियो में हम बात करेंगे symphony कंपनी के बारे में। symphony कंपनी का डिटेल analysis करेंगे। इसमें काफ़ी सारा फ्रेंड्स का अभी क्वेरी आ रहा था कि ये स्टॉक में हमने ऑलरेडी पहले से पोजीशन बना के रखा हुआ है, ये स्टॉक में अभी तक कोई मूव नहीं हो रहा है, तो अभी ये स्टॉक में हमें होल्ड करना चाहिए या तो फिर निकल जाना चाहिए। मार्केट में बहुत सारा अपॉर्चुनिटी है, वो स्टॉक में स्विच हो जाना चाहिए कि क्या करना चाहिए, इस वीडियो में हम बात करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबको जरूर एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर पहली बार आपने इस चैनल पे विजिट किए हैं, चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं video without wasting time. Friends, उससे पहले यहाँ पे एक वीडियो पोस्ट किया है जो कि पचास परसेंट तक का प्रॉफिट आपको बिल्कुल मिल सकता है, जो कि ये बेस्ट पाँच स्टॉक है। ये स्टॉक का वीडियो को अगर आपने नहीं देखा है, ये वीडियो को जरूर आप जाके एक बार जरूर देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स, अगर कंपनी के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे symphony कंपनी के बारे में बिल्कुल एक स्मॉल कैप कंपनी है। कंपनी का अगर मार्केट कैप के बारे में बात करेंगे, छह हज़ार एक सौ दो करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है, जो कि एक स्मॉल कैप कंपनी है। उसी के साथ में अगर हम रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड के बारे में बात करेंगे, सेवनटीन परसेंट का यहाँ पे रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है। उसी के साथ में कंपनी एक लो डेट कंपनी है। कंपनी का ऊपर डेट कितना है, जीरो पॉइंट थ्री का डेट है, तो मतलब मैनेजेबल डेट है। उसी के साथ में स्टॉक का अगर ऑल टाइम हाई की बात करेंगे तो यहाँ पे दो हज़ार दो सौ स्टॉक का ऑल टाइम हाई है। स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है एट हंड्रेड सेवेंटी थ्री के पास में स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है। और इसी में अगर प्रमोटर होल्डिंग के बारे में बात करेंगे, एक बेहतरीन कंपनी के पास में होल्डिंग है, जो कि सेवेंटी थ्री परसेंटेज प्रमोटर के पास में होल्डिंग देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स। तो उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे, कंपनी अपना सेगमेंट में मार्केट लीडर भी है। अगर हम बात करेंगे symphony के बारे में, Symphony was established in nineteen hundred eighty eight in the Ahmedabad, India. The company is engaged in manufacturing and trading of residential, commercial and industrial air cooler in the domestic and international market. It is largest air cooler manufacturing company in the world. ये एक एयर कूलर कंपनी में और लार्जेस्ट प्लेयर भी है इन द वर्ल्ड. उसी के साथ में आप अगर देखेंगे नाइन्टी सेवन परसेंटेज का जो कंपनी का रेवेन्यू आता है तो यहाँ पे कूलर सेगमेंट से आता है, ठीक है फ्रेंड्स। उसी के साथ में आप अगर देखेंगे यहाँ पे इंडिया से फिफ्टी नाइन परसेंटेज का यहाँ पे रेवेन्यू आता है, बाकी वर्ल्ड से फोर्टी वन परसेंटेज का रेवेन्यू देखने को मिलता है फ्रेंड्स, ठीक है। उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे यहाँ पे कंपनी का प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे, उसके साथ में डिलीवरी पैटर्न को भी स्टडी करेंगे, उसी के साथ में चार्ट पैटर्न भी स्टडी करेंगे। फ्रेंड्स, अगर कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट को अगर हम देखते हैं फ्रेंड्स, कंपनी का जो सेल्स अभी देखने को मिला है मार्च के क्वार्टर में तीन सौ चौरासी करोड़ का कंपनी का सेल्स देखने को मिला है, जो कि अब तक लास्ट बारह क्वार्टर में सबसे हाईएस्ट सेल्स देखने को मिल रहा है। उसी के साथ में अगर हम नेट प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट सिक्सटी थ्री करोड़ का नेट प्रॉफिट कंपनी का देखने को मिल रहा है मार्च के क्वार्टर में, जो कि अब तक का सबसे हाईएस्ट है। उसी के साथ में अगर हम लास्ट चार क्वार्टर को अगर हम देखते हैं, यहाँ पे एक सौ बीस करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत बढ़िया से डाटा है। लास्ट चार साल में अगर हम देखेंगे कंपनी का डाटा एक सौ बीस करोड़ मतलब बहुत बढ़िया है। उसी के साथ में कंपनी का अगर सेल्स की भी बात करेंगे, सेल्स भी वन थाउजेंड थर्टी नाइन करोड़ का कंपनी का सेल्स है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। जहाँ पे जिस हिसाब से कंपनी का स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है, तो उस हिसाब से अगर हम बात करेंगे यहाँ पे प्रॉफिट के बारे में और सेल्स के बारे में, बाकी सब पैरामीटर बहुत बढ़िया है। उसी के साथ में अगर हम बैलेंस शीट जाके देखते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे रिजर्व कंपनी के पास में 828 करोड़ का कंपनी का रिजर्व देखने को मिल रहा है, जो कि अब तक का सबसे हाईएस्ट कंपनी के पास में रिजर्व देखने को मिल रहा है। उसी के साथ में अगर हम बोरोइंग के बारे में बात करेंगे, 254 करोड़ का कंपनी के पास में बोरोइंग भी देखने को मिल रहा है और कंपनी का इन्वेस्टमेंट भी उसी के साथ में है, 500 करोड़ का कंपनी का इन्वेस्टमेंट भी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे अगर हम इस चीज़ को अगर हम देखते हैं, यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग को लेके फ्रेंड्स, कंपनी में 73% प्रमोटर के पास में होल्डिंग है, जो कि मैक्सिमम होल्डिंग प्रमोटर के पास में है। अगर हम देखेंगे मार्केट में तो करेक्शन चल रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या प्रमोटर ने कोई स्टेक सेल किया है क्या? बिल्कुल भी एक परसेंटेज का कोई कंपनी ने स्टेक बिल्कुल भी सेल नहीं किया है, क्योंकि लास्ट फाइव क्वार्टर अगर हम देखते हैं, लास्ट सिक्स क्वार्टर में कंपनी का जो स्टेक है 73.25 अभी भी वही है। उसी के साथ में अगर हम एफ आई का डाटा देखेंगे, एफ आई भी कांस्टेंट रहा है, जो कि 4.49% का हिस्सेदारी एफ आई के पास में है। थोड़ा सा यहाँ पे एफ आई थोड़ा थोड़ा बाइंग करते चल रहे हैं। उसी के साथ में अगर हम डी आई के पैटर्न देखेंगे तो डी आई के पास में भी यहाँ पे 10.05% का हिस्सेदारी है। और अगर हम रिटेल पब्लिक के बारे में बात करेंगे, रिटेल पब्लिक के पास में यहाँ पे जो 12% शो हो रहा है, 12% से अगर हम 3% निकाल देते हैं, जो कि स्ट्रॉन्ग हैंड्स में 1.7% का हिस्सेदारी है, उसी के साथ में और एक पार्टी के पास में 1.2% का हिस्सेदारी है। टोटल 3% को अगर निकाल देते हैं, रिटेल पब्लिक के पास में ओनली 9% का हिस्सेदारी देखने को मिल रहा है। फ्रेंड्स जी, जो भी पैरामीटर हमने अभी स्टडी किया, मेरे हिसाब से ये पैरामीटर बहुत बढ़िया है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ये अपना मार्केट जबरदस्त मार्केट से रखता है, जो कि कूलर इंडस्ट्रीज के साथ में, उसी के साथ में ये मार्केट लीडर भी है। आपने देखा कि वर्ल्ड में नंबर वन है जो कि symphony कंपनी कूलर सेगमेंट में, ठीक है। उसी के साथ में एक स्मॉल कैप कंपनी है, मार्केट में क्यों गिर रहा है? जब स्मॉल कैप, जब लार्ज कैप में बड़ा बड़ा स्टॉक जहाँ पे डी मार्ट हुआ, यहाँ पे टाइटन हुआ, काफी सारे स्टॉक में भारी भरकम गिरावट देखने को मिला है, तो उसके हिसाब से तो ये कुछ भी नहीं है, क्योंकि 6000 करोड़ का मार्केट कैप है, जहाँ पे 6 लाख करोड़ मार्केट कैप जहाँ पे पिटाई हो रहा है, तो यहाँ पे 6000 करोड़ का मार्केट कैप है, तो यहाँ पे भारी सेलिंग तो हुआ है। उसी के साथ में अगर हम रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड के बारे में बात करेंगे तो बहुत बढ़िया है, बहुत 15 अगर होता है तो बहुत अच्छा है। यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग भी बहुत जबरदस्त है, क्योंकि प्रमोटर अपने पास में ज़्यादा स्टेक इसीलिए रखना चाहता है कि क्योंकि उनको पता है ये बिजनेस बहुत ज़बरदस्त तरीके से ग्रो होगा और उन्हीं को ही सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि उन्हीं के पास में ज़्यादा हिस्सेदारी है फ्रेंड्स, ठीक है। तो इस हिसाब से मेरे हिसाब से सारा पैटर्न भी बहुत बढ़िया शो हो रहा है। तो यहाँ पे उस हिसाब से अगर आज के ट्रेडिंग सेशन में बारे में हम बात करेंगे तो यहाँ पे 872 के पास में क्लोजिंग देखने को मिला है। आज के दिन में वन परसेंटेज का तेजी देखने को मिला था। उसी के साथ में अगर हम 52 लो के बारे में बात करेंगे तो 828 52 का लो है, जो कि वन मंथ पहले की डाटा है। यहाँ पे 22 तारीख को 52 का लो देखने को मिला था।
अगर यहाँ पे हम देखते हैं आज के दिन में कितना परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया है फ्रेंड्स, यहाँ पे 59 परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया जो कि 13,100 क्वांटिटी ट्रेडिंग हुआ है। उसी के साथ में 7,700 क्वांटिटी डिलीवरी उठाया गया है फ्रेंड्स, ठीक है। उसी के साथ में अगर हम चार्ट पैटर्न जाके स्टडी करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे काफ़ी दिन से हमने इसमें पोजीशन बनाया हुआ है, मैंने आपको पहले से ही बताया हुआ है। आपने अगर मेरा वीडियो फॉलो करते होंगे तो आपको ज़रूर पता होगा और आपके पोर्टफोलियो में ज़रूर ये स्टॉक रहेगा ही, ठीक है। तो इसीलिए आप मेरे से ये उम्मीद कर रहे थे कि ये स्टॉक में आपने क्या किया बताओ, तो इसमें मैंने इसलिए वीडियो बनाया फ्रेंड्स। मेरे हिसाब से मैंने अभी भी इसमें पोजीशन अभी भी वही target के लिए इंटैक्ट करके रखा हुआ है, क्योंकि इसमें सिंपल है। अगर आप एक चीज़ देखेंगे तो यहाँ पे ऑपरेटर ने जिस हिसाब से माल यहाँ पे बाइंग किया, आप बिल्कुल देख सकते हैं जिस हिसाब से ऑपरेटर ने यहाँ पे बाइंग करके लेके गया है, तो ऐसा ऑपरेटर कभी भी एंट्री नहीं लेता है कि आज के दिन में बाय कर लिया कल यहाँ पे सेल करके निकल जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। उनका कुछ भी गोल होगा तो ये स्टॉक में जब एंट्री मारा है ना, तो यहाँ पे लाइफ टाइम के लिए जरूर उन्होंने बाइंग करके रखा हुआ है ऑपरेटर ने, ठीक है। तो वहाँ पे मार्केट में सिनेरियो खराब हुआ तो वो यहाँ पे गिरावट हुआ, लेकिन अगर आप इस स्टॉक में शॉर्ट टर्म के लिए पोजीशन बनाना चाहते हैं, थोड़ा सा गेन लेना चाहते हैं, मेरे हिसाब से आप बिल्कुल यहाँ तक लेके चल सकते हैं, जो कि 1526 तक भी लेके चल सकते हैं। अगर वहाँ तक लेके चलते हैं तो आपको कितना परसेंटेज का प्रॉफिट मिलता है, यहाँ से सीधा सीधा आपको यहाँ पे 76 परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। जो कि ये नियर टर्म का target है, जो कि 1524 तक अगर लेके चलते हैं तो यहाँ पे 76 परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स। ये जो target है आपको हो सकता है एक साल लग सकता है, हो सकता है एक साल से पहले भी आपका target अचीव हो सकता है, ठीक है। लेकिन मेरा ये target नहीं है फ्रेंड्स, मैं जो ये स्टॉक में पोजीशन बनाया हूँ, मैं बहुत टॉप पोजीशन के लिए अपना ये स्टॉक में पोजीशन बना के बैठा हुआ हूँ, ठीक है। मैंने जो अपना ये स्टॉक में पोजीशन बनाया हूँ, मैं बिल्कुल ये स्टॉक में बिल्कुल यहाँ पे टॉप तक लेके चलूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे लाइफ टाइम हाई के लिए लेके चलूँगा, जो कि 2200 का लेवल तक लेके चलूँगा। अगर 2200 लेवल तक यहाँ पे पोजीशन आप बनाना चाहते हैं तो यहाँ से सीधा सीधा आपको कितना परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको 155 परसेंटेज का प्रॉफिट मिल सकता है, जो कि 155 परसेंटेज का प्रॉफिट मिल सकता है फ्रेंड्स। बिल्कुल जेन्युइन है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। कंपनी प्रमोटर के पास में ज़बरदस्त तरीके से होल्डिंग है और कंपनी एक मार्केट लीडर भी है अपना सेगमेंट में। अगर हम बात करेंगे कंपनी का एक ट्रैक रिकॉर्ड भी प्रूवन है, देखिए कंपनी का बहुत साल चार्ट पैटर्न प्रूवन भी है। ये सारा चीज़ अगर किसी भी स्टॉक को देख के अपने पोजीशन बनाते हैं ना, तो वहाँ पे हमारा कंप्यूटर और भी बिल्ट होता है। देखिए यहाँ पे स्टॉक में काफ़ी दिन तक यहाँ पे कंसोलिडेशन रहा, लेकिन स्टॉक जब भागा ना तो यहाँ पे देखिए क्या ज़बरदस्त तरीके से रिटर्न दिया। तो वैसे ही 2018 से ये स्टॉक में कंसोलिडेशन चल रहा है, तो यहाँ पे बिल्कुल हमें अपना पोजीशन बना के रखना चाहिए और ये target के लिए लेके चल सकते हैं, जो कि 2200 target के लिए हमें 155 परसेंटेज का प्रॉफिट देखने को मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है।
लेकिन फ्रेंड्स, आप किसी भी स्टॉक में पोजीशन बनाएंगे आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह ले लीजिए, क्योंकि इसमें मेरा बाइंग और सेलिंग का रिकमेंडेशन नहीं है। आपको जो भी करना है आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेके करना है फ्रेंड्स। और दूसरी चीज़ ये, आप किसी भी स्टॉक में पोजीशन बनाते हैं मैक्सिमम 3% टू 5% तक इन्वेस्टमेंट कीजिए, क्योंकि Stock Market में बिल्कुल रिस्क होता ही है। हम जो बोलेंगे कि बिल्कुल रिस्क नहीं होता, ऐसा बिल्कुल झूठ है। Stock Market में ऐसा भी हो सकता है कोई एक बढ़िया सा स्टॉक अगर 1 साल, 2 साल, 3 साल तक परफॉर्म नहीं करता है, उस टाइम पे हमारा, हमारा जो माइंडसेट है तो बिल्कुल चेंज हो जाता है। जैसे कि आपने देखा होगा आईटीसी का स्टॉक में, आईटीसी स्टॉक ने काफ़ी दिन तक कंसोलिडेशन में रहा, लेकिन अभी बढ़िया सा वहाँ पे अभी बढ़िया सा चाल स्टार्ट हो चुका है। तो इसीलिए हमें कभी भी किसी भी स्टॉक में कभी भी कितना दिन तक कंसोलिडेशन रह सकता है, 1 साल, 2 साल, 3 साल तक कंसोलिडेशन चल सकता है। इस चीज़ के लिए हमें बिल्कुल प्रिपेयर रहना चाहिए। इसीलिए हमें पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन रखना है। अगर हमारे अपना पोर्टफोलियो में 20 से 30 स्टॉक आपने लेके चले हुए हैं, उसी में अगर कोई 1-2 स्टॉक, 4 स्टॉक अगर कुछ दिन तक अगर मूवमेंट नहीं भी होता है, हमें कोई मुश्किल पड़ने की ज़रूरत नहीं है। वो स्टॉक को हम होल्ड करके चल सकते हैं, ताकि कुछ दिन तक अगर कंसोलिडेशन रहता है फिर भी हमें कोई प्रॉब्लम नहीं, बाकी स्टॉक में से कमाई भी हो जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है फ्रेंड्स, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। आपके लाइक मेरा मोटिवेशन बिल्ड करता है ताकि और एक बढ़िया सा वीडियो आपके सामने प्रेजेंट करने के लिए, ठीक है। वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में।